ख़वातीन में कोई नॉन मुस्लिम हो तो सवाल कर सकती हैं।
Myself Archana Gurav. I'm working as an area sales manager in pharmaceutical company. I wanted to ask an a question. Uh, uh, जो पांच टाइम की नमाज बोली गई है वो अलग अलग वक्त पे इंसानी जहन और जिस्म पर क्या क्या इफ़ेक्ट डालती है या क्या क्या असर करती है, और ये नमाज का तरीका उसको भी आप थोड़ा सा एक्सप्लेन करिए जो साइंटिफिकली बैकग्राउंड हो। Thank you.
One question at time, एक सवाल। आपने चार पांच सवाल दिए, हर सवाल के ऊपर एक तकरीर दे सकता हूँ मैं माशाअल्लाह। बहन ने सवाल किया कि नमाज panch waqt है, क्यों है, उसके क्या असरात है, क्या फ़ायदे हैं, किस तरीके से पढ़ना चाहिए। हर सवाल पे एक तकरीर कर सकता हूँ। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने नमाज मुसलमानों पे फ़र्ज़ किया है ताकि जिस तरीके से डॉक्टर कहते हैं कि इंसान को अच्छी सेहत रखने के लिए कम अज़ कम तीन बार खाना खाना चाहिए, उसी तरीके से अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारे खालिक है। अल्लाह ने कहा है कि कम अज़ कम पाँच बार नमाज़ पढ़ो। इतनी बुराइयां हैं, इतनी गलत चीज़ है, और मैं तकरीर किया हूँ सलाह द प्रोग्रामिंग टुवर्ड्स राइचियसनेस। सलाह किस तरीके से इंसान को सही रास्ते पर रखती है। तो सही रास्ते पे रखने के लिए हाई चांसेस है, हाई पॉसिबिलिटीज़ है, इम्कानात है कि हम इतनी बुराई देखते हैं, we can get deprogrammed. तो रीप्रोग्राम करने के लिए कम अज़ कम panch waqt ज़रूरी है इंसान को नमाज़ पढ़ने के लिए। इसके क्या फ़ायदे हैं? कई सैकड़ों फ़ायदे हैं। वक्त की किल्लत होने के वजह से चंद चंद फ़ायदे बयान करूँगा। We can give a lecture only on the scientific benefits. आज साइंस कहती है कि जब हम सलाह पढ़ते हैं, सबसे बेहतरीन जो सलाह का पोस्चर है वो है सुजूद, सजदा। इसीलिए कुरान मजीद में 92 टाइम्स सजदा का जिक्र है, सबसे बेहतरीन। और आज साइंस ये कहती है the high possibilities of chilblains, मुंह की बीमारी आ सकती है। जब हम सजदा करते हैं there extra flow of blood supply into the face, और खून दौड़ता है मुंह की तरफ, less chances of having chilblain, chilblain होने के इम्कानात कम हैं। अगर कोई इंसान को बीमारी है साइनसाइटिस की, जब हम सिजदा करते हैं the sinuses flow out, ethmoidal sinus, frontal sinus, maxillary sinus, ये सब ड्रेन होता है। और जब हम सिजदा करते हैं there less chances of bronchiectasis because the bronchial tree gets drained out. उसके बाद आज साइंस ये कहती है आमतौर पर जब हम सांस लेते हैं सिर्फ टू थर्ड, दो तिहाई हिस्सा Two third air exhale out होती है, हम बाहर फेंकते हैं और टू थर्ड एयर नहीं लेते हैं। One third air is called as residual air. जब हम सजदा करते हैं, एब्डोमिनल विसरा जो पेट के जो आज़ा है वो डायफ्राम को प्रेस करते हैं, डायफ्राम प्रेस करता है लोअर लोब्स ऑफ लंग, फेफड़े को। ये बाकी वन थर्ड एयर भी एक्सहेल आउट होती है और न्यू फ्रेश एयर अंदर आती है। Less chances of disease of the lungs. The abdominal viscera, there is increase blood supply, there is less chances of piles. मैं इसके ऊपर तकरीर कर सकता हूँ। जब हम रुकू करते, सजदा करते हैं, ऊपर नीचे बैठते हैं, there is less chances of having disease of the spinal cord. जब हम ऊपर नीचे जाते हैं, the blood supply, calf is known as the external heart. Calf जो है हमारे पैर का नीचे का हिस्सा, जब हम ऊपर आते हैं तो blood supply to the lower part of the body is given. ऐसे कई साइंटिफिक बेनिफिट्स है और जानने के लिए आप मेरी तकरीर सुनिए, सलाह द प्रोग्रामिंग टू राइचियसनेस। लेकिन हम मुसलमान ये साइंटिफिक बेनिफिट के लिए नहीं पढ़ते। अल्लाह और अल्लाह के रसूल ने कहा नमाज पढ़ो, हम पढ़ते हैं। ये साइंटिफिक बेनिफिट साइड डिशेज है, साइड डिशेज है जो गैर मुसलमान को शायद मुतासिर करे। हमारी बिरयानी मेन कोर्स मील है अल्लाह को राज़ी करने के लिए, अल्लाह का शुक्र अदा करने के लिए, अल्लाह से हिदायत पाने के लिए।